हेलो दोस्तों मिराम अनुस्मार और आप सभी जितने भी दोस्तों का मिने दोस्तों का Uppslje में जोंक रियलिकरण आया है उसमें चैन हुआ है तो आप सभी को बहुत-बहुत सब कामना है बहुत बहुत अई और आज वीडियो होने वाला है वो आपके लेशन के बारे में होनी वाला है कि कि आपको कौन से कौन से डॉक्मेंट चाहिए और उस डीवी के उपरांत आपके ट्रेनिंग हो कब से स्टार्ट होगी उसमें सब कुछ आपको लिखा मलेगा पहले तक मेल आएगा जो कि आज से 2-3 दिन वाद आ जाएगा या मेक्स मेक्स पांत मा को मेल आ जाएगा अब उसके बाद मैं आपको वही जो मेल होता है वही बाइपोस्ट आपको एजेगा नौर्माल डोकुमेंट्स होता है कुछ एक डुकुमेंट्स है जिसमें थोड़ा टाइम लगता है मैं आपको आज सारा किलियर कर दूंगा आब यह लेटर है यानि जब आपको फाइनल डीवी कराने जाएंगे तो आपको पहले ऑडिटोरियम में बैठा लिया जाएगा आप सबको यह वाला लेटर दे जाएगा अब इसमें कैमा को बता रहा हूं इसमें सब कुछ लिखा हुआ है कि आपको कौन सा कौन सा डॉक्मेंट से सबसे पहले आपके प्रवेस पत्र परवेस पत्र होता है फिर उसके बास पैचान पत्र में आपका आदार कार्ड नंबर तीन पर आप पत्र जहांके रहीने वाली निवास ही है नम्र तीन पर भूँ चाहिए तो सबसे पहले आपका एडमेट कार्ड उसके बाद आपका पैचान पत्र जो कि आधार कार्ड होता है उसके बाद आपका निवास प्रमाण पत्र जी अब इसके बाद में आपको और क्या चाहिए हाई स्कूल की मार्क सीट अगर आपने 12 कर रखा है आपने और भी कोई higher qualification आपके पास है तो आप उसको भी लगा सकते हैं ठीक है उसके बाद कई साथ ही ऐसे होते हैं जो कहीं private job कर रहे होते हैं या फिर कहीं इसके बाद में अब जो इसके बाद में आता है एक medical certificate ठीक है तो इसके लिए थोड़ी थोड़ी समय लग जाता है दो से तीन दन का क्योंकि पहले आपको लोग बुलाएंगे पहले बता रहा हूं कि medical बनना कहा से तो यह आपके मंडल से बनेगा ठीक है यह आपकी जिलास न में यह आपके मंडल से बनता है जैसे कि मेरा जिला एटा है तो मेरा मंडल जो अलिगड़ पड़ता है अब अलिगड़ मंडल में एटा हात्रस कासगंद और अलिगड़ यह चारज ले आते हैं तो इन चारों जिलों का कोई भी candidate होगा तो उसका जो मेडिकल है वो अलिगड से ही बनेगा ठीक है तो अब उसमें मेडिकल बनता कैसे आप सबसmental अपने मंडल में जाएंगे वहां से आपको सारी आपके जांचे होंगी ठीक है आप जाएंगे आपकी यांच लेने के बाद में आपको अगले दिन बॉलाएंगे तो अगर टीम होई है तो आपको क्लियर हो गया आपका medical आपके मंडल से यह बनना हे ना कि जिलाज प्ताल से इसमें कोई दिक्कत है नहीं है अब उसके बाद अपको थे दियान देना है कि और अब कुछ होते हैं जैसे हैं निश्टा की निता है ना गोप निपनीता की सबते इस से वह बहुत बड़ी बात नहीं होती, जब आपका जो अपुएट में लेटर आएगा उसमें सारी फोर्मेट आपके लिखिये होंगे। उसमें कुछ नहीं करना आप आपको अपना नाम बरना है उनीचे हस्ताच सरकते जाना तो कुछ नहीं होता, ठीक है। है और सो डॉपर नौर्मलस चीज है उसका आराम से बनो लाँ ये अब इसके बाद आता कि आपका है कि सबद्पत्र और बंद्पत्र हो ठीक है वह समय गमेटक्ट एस तीन डॉकिमेंट रहें एक सपथ पत्र, एक बंधपत्र और एक हैसियत वाला होता है अब देखें का सपथ पत्र तो आपको ध्यान देना है अपकका फोटो लगता है कि सबत्तर पे आपका फूटो लगेगा और बंद पत्र पापका फोटो नहीं लगेगा फिर्थिए सबत्पत्र आपको अपनी टैसील में जाएंगे टैसील में जाके जो नोट्री वाले होते हैं वहां से आपको 100 रुपे का एक स्टम्प खरीदना है और आपके अपको लेटर में पूरी भाहसा लिखी होगी जो कि आपको उस सबत्पत्र पर ऐसे करके नीचे लिखाए ना यह यह लिखाए यह आपको पूरी टैप करा लेनी है इसको बाद में आप उसको कोई भी नोट्रल उसको अटेस्टेट कर देगा कोई पकील उसको अटेस्टेट कर देगा उसमें किसी भी और अधिकारी के दर्श्टकत की जरूरत नहीं होती है किसमें सपत्पत्र में अब बा आखे एक लाख साटतर है रपे का बन जाता है बॉन्ड अब यह बॉन्ड की जूद के से पड़ती है देखिए आपके बस दो अप्स नहीं या तो आप अपनी हैसियत लगा दीजी या फिर आप अपना बीज को जमा करैं तो मेरा मनणा है जैसे आपके बीडी यरी से पापा दादा किसी की में पनर ऊड़ दिक्कात dalती आफ को या सिफिए लिए शैपिए सबने कि आपको हैसियत के लिए अपने टैसील जाना है ऍयक है सबसे पहले लेपाल आपकीयर लगाएगगा ठीक आपको किसी की खेत की हिस्यत लगानी है तो पहले उसका घ्रतोनी जो होता है उसको आप वहां से निकल वाएंगी उसको लेकपाल उसको अटेस्टेड करेगा पहले उसके बाद में अब उस पे खरेगा तैसिलदार अपने सायन तो जैसे मालोब अपने बागा के नाम से अपनी हैसियत बनवाई तो लेक पाल तुसानीं खरदेगा फिर उसके बाद में आपको तैसिलदार के समझ प्रस्तत होना है अपने प्रत्तिभूव को लेके प्रत्तिभू अपनों गारें आपके दस्तकत कर देगा और आपकी वह हैसियत एक दम से मानने हो जाएगी और इसमें कोई बहुत ज्यादा मेंटर नहीं होता है अब बंधपत्र के लिए रहे और आपका मेंटर यह जो बहुत जादा मेंटर होते हैं और बच्ची थोड़े दिक्कत करेगा ठीक है दोस्तों और इसकी साथ आगे मिलते रहते हैं आपसे ठीक है और भी कूछ जानकारी होगी तो आपको बताएंगे और जुटे ने के मेरे सा साथ अभी थोड़ी समय की बैस्तता है तो आपको समय नहीं देपा रहा हूं फिर भी अपनी याद है उनको मैं टाइम टू टाइम अपलोड करता रहा हूं और आगे भी एकदम बहुत अच्छे अच्छी वीडियो आपके लिए लाता रहूंगा जब तक खिली साथ जुड़ पर लिगेगा थेंक्यों